हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। Global Unicorn Index यानी वैश्विक यूनिकॉर्न सूचकांक 2024 रिलीज हो चुका है और यह रिलीज किनके द्वारा किया जाता है? Hurun research institute, UK base एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उनके द्वारा किया जाता है। अब हम देखते हैं कि इस यूनिकॉर्न इंडेक्स यानी वैश्विक यूनिकॉर्न सूचकांक 2024 में क्या-क्या बताया गया है, यूनिकॉर्न क्या होता है और यह रिसर्च क्या बताया है और इंडिया का स्पेशली क्या स्थान है, है ना। चलिए शुरू करते हैं न्यूज। Hurun Research Institutes का Global Unicorn Index 2024 यानी वैश्विक यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 रिलीज हो चुका है। यूनिकॉर्न क्या है? यूनिकॉर्न स्टार्टअप का एक प्रकार है। अभी हम देखते हैं, सब समझेंगे, है ना। स्टार्टअप का एक प्रकार है। अब यह रिलीज हो चुका है और यह जो इंस्टीट्यूट है यह 2000 में बना है और तब से यह यह सूचकांक को रिलीज करता है, प्रकाशित करता है। पूरे विश्व की बात करें तो तिरपन कंट्री यानी 53 कंट्री से यूनिकॉर्न आते हैं, जो पिछले साल 48 था तो बढ़े हैं। और अगर सिटी की बात करें तो पिछले साल 271 सिटी से यूनिकॉर्न आते थे, अब दो सौ इक्यानवे सिटी से आते हैं। अगर टोटल नंबर की बात करें पूरे विश्व में कितने यूनिकॉर्न है तो एक हज़ार चार सौ तिरपन यूनिकॉर्न है, यानी चौदह सौ तिरपन यूनिकॉर्न है। मीन्स पिछले साल से में बावन यूनिकॉर्न बढ़े हैं, है ना। मीन्स क्या बोलेंगे इसको, सात परसेंट बोलेंगे कि सात परसेंट बढ़ोतरी या न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड सेवन परसेंट और बानवे यूनिकॉर्न बढ़े हैं, यानी ये चौदह सौ तिरानवे में से माइनस, बानवे माइनस कर देंगे, उतने पिछले साल था। तो यूनिकॉर्न, अब यहाँ पे क्या है, यूनिकॉर्न को समझने से पहले हम शुरू में बता चुके हैं आपको कि unicorn a type of startup है। तो सबसे पहले आप समझिए स्टार्टअप क्या होता है। स्टार्टअप में थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है डिफिनेशन में। स्टार्टअप जो होता है वह कंपनी, कोई कंपनी जो प्राइवेट हो या वेंचर में हो, वह कंपनी स्टार्टअप का जो टैग है वह पहले सात साल था, अब दस साल कर दिया गया। दस साल तक वह इंजॉय कर सकते हैं स्टार्टअप का, जब से बने हैं, जब से इंसेप्शन उसका हुआ है। और अगर टर्नओवर की बात करें तो पहले 25 करोड़ था, अब 100 करोड़ हो गया है। ऐसा इसलिए गवर्नमेंट सरकार किया कि यह थ्राइव करे, फले फूले इंडिया में, तभी तो पूरे विश्व में तीसरा स्थान है हमारे स्टार्टअप में।
और इस स्टार्टअप को बहुत सारे फायदे दिए जाते हैं गवर्नमेंट के तरफ से कि यह और आगे बढ़े। अब हम देखेंगे क्या-क्या फायदे, क्या-क्या इनिशिएटिव गवर्नमेंट के तरफ से उठाया गया। तो अब स्टार्टअप समझ गए, स्टार्टअप क्या होता है? वह कंपनी जो जिसका टर्नओवर 100 करोड़ तक है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और 10 साल तक यह टैग यूज करते हैं। और 2016 में हमारा स्टार्टअप पॉलिसी आया, उसके बाद में तो इनकम टैक्स में भी इनको एग्जम्पशन मिलता है, छूट मिलता है। या मोटा मोटी समझ गए स्टार्टअप क्या होता है। अब आते हैं यूनिकॉर्न। अब यूनिकॉर्न समझ जाएंगे तब हम समझेंगे कि ये एक्चुअली या रिपोर्ट या इस सूचकांक क्या कहता है, इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आइए, अब यूनिकॉर्न क्या होता है आप तो समझ गए। स्टार्टअप, स्टार्टअप सेवन, टेन ईयर हो गया और कैपिटल क्या हो गया, हंड्रेड करोड़ टर्नओवर है ना, हंड्रेड करोड़ हो गया। अब वह स्टार्टअप जिसका कैपिटल एक बिलियन डॉलर हो, यानी एक बिलियन डॉलर मीन्स अगर रुपए में कन्वर्ट करें तो लगभग हो जाएगा बेरासी सौ करोड़ रुपए। अगर इतना यूनिकॉर्न, इतना स्टार्टअप का अगर टर्नओवर हो गया, उनका वैल्यू हो गया, और इसके साथ साथ वो अगर कोई एक्सचेंज में, पब्लिक exchange में लिस्टेड नहीं है तो उनको यूनिकॉर्न कहा जाएगा। बात आ रहा है समझ में? वह स्टार्टअप जिसका वर्थ, जिसका वैल्यू कम से कम एक बिलियन डॉलर हो और वह किसी पब्लिक exchange में लिस्टेड नहीं हो, शामिल नहीं हो, तो उसे हम यूनिकॉर्न कहेंगे। तो unicorn is the type of startup, वह स्टार्टअप जिसका वैल्यू वन बिलियन डॉलर होगा। जैसे हमारे यहाँ Swig है, स्पोर्ट्स जो ड्रीम इलेवन है, है ना, और भी बहुत सारे हैं जो कि यूनिकॉर्न है। इसमें बाइजू में बताया गया है, बाइजू जो एडटेक है उसका वैल्यूएशन इतना कम हुआ है कि वो भी नंबर वन है, इतना कम किसी का हुआ ही नहीं था, है ना। यह जो यूनिकॉर्न है वह Aileen Lee जो वेंचर कैपिटलिस्ट थे 2013 में इसको क्वाइंड किए हैं। उन्होंने उन्होंने ऐसा स्टार्टअप का निकाला जिसका एक बिलियन डॉलर से अगर ज़्यादा, एक बिलियन डॉलर उनका वैल्यू था, तो उनको उन्होंने क्या बोला, यूनिकॉर्न नाम दिया। आ रहा बात समझ में? तो इस यूनिकॉर्न का सूचकांक निकालता है, माने किस कंट्री में कितने यूनिकॉर्न है। बात आ रहा समझ में? चलिए अब रिपोर्ट पे आते हैं, इनका सूचकांक पे आते हैं। क्योंकि 2024 का रिपोर्ट है तो रिपोर्ट रिलीज हुआ है तो 2023 का ही डाटा यूज किया गया होगा। इंडिया में 67 यूनिकॉर्न है, जो कि पिछले साल जो है 68 था।
एक कम हुए हैं। वह क्यों कम हुए? चूंकि हमारा यूनिकॉर्न एरोस्पेस और स्पेस टेक सेक्टर में थोड़ा सा कम है अभी Technology में, है ना। सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न यूएसए में है, ऑफ कोर्स होगा ही, 703 यूनिकॉर्न है। उसके बाद China में है 304, उसके बाद इंडिया है। हम इंडिया में है कितना? 67, देन यूके और ईयू है 4 और 5। इसके बाद कोई नहीं पूछता, ऊपर से 5 को ही कोई पूछता है, है ना। सो हम अगर तीसरे नंबर पे आते हैं यूनिकॉर्न में, स्टार्टअप में भी हम तीसरे नंबर पे आते हैं और यूनिकॉर्न में भी तीसरे स्थान पे आते हैं। ये Hurun रिसर्च रिसर्च का या सूचकांक है, है ना। अब हम देखते हैं कि इसका क्या कारण है कि यूनिकॉर्न डिक्लाइन है, तीसरे स्थान पे है। तो हमारे यहाँ जो अभी भी है ना स्टार्टअप इकोसिस्टम उतना अच्छा नहीं है, स्लो डाउन है। दूसरी बात, क्योंकि इन्वेस्टमेंट का अभी भी कमी है। मान लीजिए कि कोई कंपनी ए बी सी डी कोई ए अगर शुरू करते हैं तो शुरू में उनके पास पैसे है नहीं, तो अमेरिका हो गया, China हो गया, वहाँ बहुत सारे एंजल इन्वेस्टर जिनको बोलते हैं वो पैसे लगा देते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे उस तरह की व्यवस्था नहीं है, इसलिए थोड़ा सा कम है। दूसरी बात, हमारे यहाँ जो जो कंपनी है, जो कंपनी इंसेप्शन करते हैं, बनाते हैं, वो देश में कम है, लेकिन विदेश में ऑफशोर जो है ज़्यादा है। अब देखिए हमारे यहाँ इंडिया में इंडियन के द्वारा इंडियन 67 यूनिकॉर्न है, लेकिन यही इंडियन को फाउंडर के माध्यम से 109 यूनिकॉर्न के को फाउंडर हैं जो विदेश में है। तो अगर ये नंबर जोड़ देंगे तो China के बाद China के करीब करीब हम लोग पहुंचने वाले हैं, है ना। China का तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन हाँ नंबर तो बढ़ रहे हैं। तो यह ई जो ऑफशोर यूनिकॉर्न है वह ज़्यादा है हमारे यहाँ, इसलिए यह नंबर कम है। मीन्स हमारा इंडियन दूसरे कंट्री में को फाउंडर बन के यूनिकॉर्न बनाया है, स्टार्टअप बनाया है। तीसरा बोल सकते हैं, इसलिए यह नंबर कम है, फैक्टर बिहाइंड। उसके अलावा बोल सकते हैं कि थोड़ा सा है ना सस्टेनेबिलिटी इंश्योर करने में बिजनेस के माध्यम में हम थोड़ा सा अभी उतने नहीं है। दूसरी बात कि कैश रिजर्व वगैरह का भी यहाँ पे थोड़ा सा पंगा होता है, यहाँ पे प्रॉब्लम है। तो यह मिला जुला के, चूंकि अब हम डेवलप कंट्री से तो compete नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हम अच्छे हैं। अगर यूके से अच्छे हैं, यू से अच्छे हैं तो अच्छे हैं, है ना। अब हम आते हैं कि क्या इनिशिएटिव लिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा जो प्रमोट करे स्टार्टअप को। स्टार्टअप प्रमोट होगा तभी तो यूनिकॉर्न बनेगा, है ना।
तो सबसे पहला जो है फंड ऑफ फंड्स का स्कीम चलाया जा रहा है स्टार्टअप के लिए। फंड्स ऑफ फंड्स ऐसे समझिए म्यूचुअल फंड है, एक तरह का म्यूचुअल फंड है। म्यूचुअल फंड मींस आपका अगर इन्वेस्ट करते हैं तो बहुत सारे एक्सपर्ट आपके पैसे को मॉनिटर करते हैं, है ना। तो यह funds of fund, mutual fund, funds और फंड स्कीम गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है स्टार्टअप के लिए। क्यों? चूंकि इनको फंडिंग मिले, चूंकि हमारे यहाँ फंड का थोड़ा सा कमी है, देखें फैक्टर में, तो इसलिए फंड्स ऑफ फंड्स दिया गया है कि चूंकि इनको फंडिंग मिले। दूसरी बात की जो फर्स्ट अप्रैल 2016 से जो भी स्टार्टअप इनकॉर्पोरेटेड हुए हैं, बने हैं, उनके लिए टैक्स में छूट है। हम लोग जो भारत है National Start-up Award देता है जो भी अच्छे स्टार्टअप करते हैं उनको, तो ये सारी जो प्रमोट करता है स्टार्टअप इकोसिस्टम के हमारे इंडिया में। क्लियर। अब हम आते हैं कि इंडिया का स्टार्टअप इकोसिस्टम क्या है। देखिए हम शुरू में बता चुके हैं कि India third largest startup ecosystem है इंडिया में। थर्ड तो हम यूनिकॉर्न भी है, है ना, 67। आ, और 2021 में देखिए हमारे पास यूनिकॉर्न 44 थे, अभी कितना है 2022 status Indian startup achieve unicorn status in दो हजार, टू हजार, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। अभी कितना है 2023 में 67, 2022 में कितना था 68। तो अच्छा अचीवमेंट है। अब अगर बात करें 2015 से 2022 के बीच में, तो हम लोग 15 टाइम, 15 गुना फंडिंग बढ़ाए हैं स्टार्टअप का, और 9 गुना इंक्रीज हुआ है नंबर ऑफ इन्वेस्टर का, इन्वेस्टर इंक्रीज हुए हैं। तो ये हमारा इंडिया का स्टार्टअप इकोसिस्टम है। क्लियर। तो इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम चैनल है हमारा TiwariGeneralStudy, उस पर मैं डाल दूंगा, वहां से देख लीजिएगा। और अगर इंफॉर्मेटिव लगा हो, कुछ सीखे हैं, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.